अब देखेगा वर कंट्री इंडिया कर दिया था इंडिया क्लाइमिट वेजिटेशन इंड वाइल लाइप करते चैप्टर एट लास्ट यह जोगरफी का लास्ट चैप्टर हो गया है सब विडियों बिल जाएगा और जिसका विडियों नहीं बनाया होगा तो उसको इंडिया क्लाइमिट वेजिटेशन एंड वाइल लाइफ भारत जलवायू वनस्पती और जंगली जीवजंट ठीक है चली लास्ट देखो अच्छा सिख क्लास में वेदर और क्लाइमेट मौसम और जलवाई हो कौन-कौन समझते हैं तुट्राओं मौसम और जलवाई हो में क्या अंतर है इंदी में है ना सिस्टी थोड़ तो मत निकालो इस पताईए मौसम और जलवाई होता है यह होता क्या है जलवाई हो मतलब जल और वाई हो किसी भी जगह पर अगर एक ही जैसा मौसम पचीस सालों तक रहे तो उसको उस जगह की जलवाई हो यह क्लाइमेट करते हैं मेरी बात समझने की कोशिस करिए इंडिया में एपरेल मई जूम तीन महिने एक तुम दवा करके बहुत अच्छी गर्मी पढ़ती है हर साल पढ़ती है मुबंद जुलाई अगस्त और सेप्टेंबर यह तीन महिने यहां पर कुछ कम हो लेकिन अधिकतर जगहों पर बहुत अच्छी बारिस होती है अक्टूवर और नॉमबर ठीक है अक्टूवर नॉमबर ऑटम यह पजड़ का मौसम होता है ना ज्यादा गर्मी ना ज्यादा सर्दी लेकिन दिसंबर और जन्वरी बहु ज्यादा सर्दी फरवरी मार्च स्प्रिंग का मौसम बसंद का मौसम होता है ना और फिर वही अप भारत की क्लाइमेट या भारत की जलवाई हो गई लेकिन अगर हम देखें कि अभी मानलो धूप निकली है थोड़ी देर में बादल घिर के वारिस होने लगे फिर तेज धूप आ जाए फिर धूप धूप के साथ साथ बहुत गर्मी पढ़ने लगे फिर साम को पता चला कितन अगर अगर मान लों कि महीनों तक गर्मी का मौसम रहे महीनों तक बारिस होती रहे तो ही इसा मरी बात क्लाइमेट मतलग जो लंबे समय तक एक ही जैसा मौसम रहे बारिस के मौसम में बेसक हमेसा बारिस ना हो लेकिन कभी बारिस तो तीर रहती लेकिन बारिस की दिन में क्या होगा एक दिन में कभी धूप निकल जाएगी और दोपार के समय कभी बारिस हो गई साम तक फिर बादल आ गए तो यह मौसम का बदलना कहा जाए उसको कहते हैं जो कुछ मिन्टों में घंटों में हफ्तों में दिनों में परिवर्तित होता रहे उसको मौसम काते हैं और जो लंबे समय तक एक ही जैसा मौसम को जल्वाइव कर दिफ्रेंट अलग लग प्रकार अलग लग तरह के क्रिया कला है देखिएगा देखिएगा दा मेजर सीजन इंडिया भारत में कौन से सीजन पाए जाते विंटर डिसंबर से फरवरी तक रहता है समर मार्च से मई तक लग बग रहता है गर्मियों का मोसम तो इसमें थोड़ा मैंने ज्यादा डीपली बता दिया रफली आप जान जाओ कि दिसंबर से नवरी तक सर्दियों का मोसम विल्टर सीजन रहता है मार्च से मई तक समर का या गर्मियों का मोसम रहता है जून से से सेप्टेमबर तक बारिस का मोसम या रेनी सीजन रहता है और अक्टूवर और नौवर आटम का मोसम या पज़ड का मोसम रहता है समझनारी बात बुक म होता है कैसे होता है मैठ की पूक एक साइज करके हैं आप लो आज कोई टेस्ट नहीं रखा आप देखिए आप दो कुर्सी छोड़के बैठ जाओने तो कब करोगा तो मुझे प्रॉल्म हो जाए इसके यह भी कर लेगा ना तेरे से मैं इसकी चिंता है कि दूरिंग दविंटर सीजन कूल ड्राइव इन ब्लू फ्रॉम नौर्ट तु साउथ शन्रेस्ट दू नौट डिरेक्टली इन दरीजन आज़ इसल्ट तेम्प्रेचर आर क्वाइट लो इन नौर्डन इंडिया हारत में उत्तर भारत में पता है इंडिया में सर्दी क्यों उत्तर भारत में होती है कि तामिल नाडू केरल करनाटक महरास्ट आंद्र पर्देश अस्ता तुम्हीं जाओगे जौप रुपीडियो सुमें ठीक है उन्हीं मौसमों में क्यों गर्मी सर्दी वहीं होता है कहां पर नौर्थ इंडिया साउथ इंडिया में नहीं होता ठीक बात समझ में होता है ठीक है वहाँ पे दिन छोटे होंगे सर्दियों में दिन छोटे होते हैं राते बड़ी होंगी और सूरज की जो रौशनी है हमें गर्मी क्यों नहीं लगती क्योंकि सूरज की रौशनी तिर्ची पढ़ती है स्लेंटिंग पड़ा ठीक है ना बिल्कुल सीधी नहीं पड़ा इसलिए स्लेंटिंग तेड़े को तेड़े को स्लेंटिंग करें अब देखो होट वेदर सीजन और समर गर्मियों का मौसम तो हमको पता ही है अभी जैसे इंसूर कुला तो तो कैसे करते हाई सर्जी मर गए सर्जी सांस रुक गई कहते ना किनी गर्मियों पड़ते घर से यहां तक आते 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 आपका क्या काते थे आमलेट बन जाता था कौन का रहा है आओ प्रसाद लो कि मांसू मेरे पास आओ तो होट वेदर में क्या होता है वेटा संड्रेज डैरेक्टली पड़ती है देखते ना जब गर्मियों के मौसम में बहुत जादा धूप लगते पता है क्यों क्योंकि सूरज की किरने तिर्ची नहीं पड़ती बिल्कुल सर के उपर आके एकदम सीधी सीधी पड़ती बात तभी तो ज्यादा प्रकास मिलता ने सीधी किरने तुम पर खोपड़ी पर पड़ेगी तो तंबूरा बन जाएगा तुम कितने दूर जाओगे संसे कितने दूर जा सकते हो संतो बड़ा है ना संसे तो कहीं कोई नहीं भाग सकता तरती कि किसी भी कोने में जाके बैठ बाहर किसी भी कोने में जाओ कहां कौन सा कोना ढूंड़ोगे अरे कोई च्छाओं की चीज ढूंड सकते हो लेकिन ओपन स्काइप तो धूप लगेगी सुरज आपके साथ राता है क्योंकि सुरज बहुत बड़ा है हमें लगता है छोटा है हर जगह है न वो देखिएगा अब मैध की पोग एक सैज करी आपका समय आएगा तो पूछिए तेमपरिचर बिकम्स भेरी हाई हॉट एंड ड्राइव इंस कॉल लू आपको पता है न तो यह सब होता है अरब सागर से और नहीं तो बंगाल की खाड़ी से हवाएं आती हैं अपने साथ समुदर के ऊपर से आती हैं तो मौसर लेके आती हैं जैसे ही लेंड पे पहुंचते हैं तो बादल बना लेती हैं और बादल बना के खूब बारिस करती है और जिसमें सब लोग डूब जाते है और यह बारिस होती कैसे हवाएं जब आती हैं तो पहले हमारे समुद्र के किनारे अगर अरब सागर की बात करो तो वेस्टन घाट ठीक है जैसे आपने इंडिया दिखा होगा ना थोड़ा सा दिखाएंगे ज्यादा तो मना लिखांट सा आप जैसे आपको इंडिया दिख र क्ल्क्राइब भले णो अवाय अती है तो इससे थकल राकिए तो इसे अएो पूंते पूंते बाले यहां तो इसे तक्राइब गारुखासी जंतिया में तो यहां बारिस कराएंगे और मोड़ करके फिर्कुल वेस्ट पेंगोल बिहार उतरपरदेश बिल्ली अर्याना राजनां तक को चलिए और यहां पे पूरा मौंटेन तक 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 ना करनाट का म अब देखो अब देखो सीजन ओफ रिटर्णिंग मौंट्सुन और ऑटम देखिए होता क्या है कि गर्मी जब अक्टूवर नॉवंबर का महीना होता है तो अक्टूवर नॉवंबर में भी कभी-कभी दैसाहरे के टाइम पे पी कभी-कभी बारिस हो जाती दिवाली के समय मौंसुन लॉट आए जो यह नॉर्थ की तरफ गया था ना फिर दुबारा लॉट के आएगा तो नॉट से नीचे इस्ट की तरफ आएगा और आंदर परदेश में बारिस होती और यह क्यों होती मैं आपको बताओं यहां से जब हमाई लॉट्पी है यहां पर कोई पाहड नहीं है फिसे घंडी गड़ क्या बता है हो तुम मैंप के देखो वह सब इसके लिए मैप खीचेंगे अपके लिए यह दिल्ली यह बस लेखिए डाउन टाउख तो इससे लॉटते वे मांसुन से तामिल नाडू में आंदर पर्देश में बहुत अधिक पारिस होती है अब देखो मॉन्सून मॉन्सून जो वर्ड बना है वो अर्भी सब अरब कंट्री नाम सुन अरब के लोग होते हैं अरब हम तुमसे बोल रहे हैं तुम कहां द्याने अरब कंट्री सुना है अरे साओधी अरब कतर इरान इरा तो अरब तो अरब में अरबी सब्द है मॉन्सून जो रहे है मॉसिम से बना मॉसिम मतलब एक अरबी सब्द है हिंदी में मॉसम कहते हैं यहाँ पर मौन्सिन राम का एक जगह है मौन्सिन राम दुनिया में सबसे दिख महां बारिस होती है पूरे धर्ती पर अर्थ पर इससे ज़्यादा बारिस कहीं पर भी नहीं होती याद रखिएगा अब देखो हमारे इंडिया में जो बारिस है उसी पर खेती डिपेंडिन्ट है क्योंकि टूब वेल से या कुओं से तलाबों से नहरों से बहुत कम सीचाहि की जाती है अधिकतर जो इंडिया में खेती होती है बारिस की उपर निरुवर करती है अधरी से होगी तो अच्छी फसल होगी और बारी सच्छी नहीं होगे तो फसल भी सब्रबाद हो जाएगी ठीकए एवे यह जो क्लाइमेट है जलवायू जो है मतलब कहीं बारी सोती है कहीं हमेशा पढ़ती है कौन कौन से ऐसे पैक्टर है या lived a घटक जो कि उसको परभाविद करते या इंफेक्टDr. अबर बार श्कई बारें ज्यादा हो रहे तो अ बारे शोरी ये लेकिन यहाँ पर क्यों यह क्या कारण कारण इसके पीछे जिम्मवारे कौन सा रिजन रिस्पॉंस पर पहला है लोकेशन अगर समुदर के किनारे कुई जगह रहेगी पहाड उसके आसपास होंगे तो बारिस अच्छी हो ठीक है और अगर मानलो कोई रहेगी स्तानी लाके में होगा तो वहां पर बा बारी होती है स्नो फॉलिंग होती है वहां पर पानी की बहुत ज्यादा टेंप्रेचर कम हो जाता है डिस्टेंस प्रॉम दसी अगर कोई जगह समूद्र से बहुत ज्यादा दूर हो गई तो वहां बारिस उतना ही कम होगा समय नहीं है बात को केरला में सब में वेस्ट अब जैसल मेर और विका ने जो कि राजस्थान का जहांपर की टेजर भी जहां मरू स्थाल वहां बहुत ज़्यादा गर्म पड़ती है पारिस को दो नहीं है लेकिन लेह से लेकर के कारगिल तक द्रास से लेकर नहीं जो जम्मो कस्मीर का इलाखा है वह ज़्यदा सर्दी ठीक है कोस्टल प्लेसे जैसे मुंबई कोलकाता यहाँ पर moderate temperature होता है मतलब कि ना तो ज्यादा गर्मी और ना तो ज्यादा सर्दी दिन में आपको थोड़ी बहुत गर्मी लगेगी और रात को थोड़ी बहुत सर्थी तो मतलब वहाँ पर कभी भी लोग जैकेट, स्वैटर, कोट यह समने ही पांगते हैं जो समुदर के किनारे के लाके होता है, आपको रादमी को कंबल चाहिए होता है, वहाँ पِّया पर चातर सा थोड़ा हलगा और दिन में और वोमते रही है कहां पर? वहां पर बिल्कुल सर्थी नहीं है दे आर नाइधर तू होट नौर कोल्ड तू गोल्ड बिंग ऑन दा कोस्क इस प्लेसे जार वेरी हुमिड मौंसिन राम इन में खाले में है वो दुनिया में सबसे अधिक बारिस पार्टी स्वरी वर्ल्स हाइस ट्रेंफॉर्ट ठीक है द मौंसिन राम में हुवता है यादर कियगा चेरापंजी में मौंसिन राम arrangeो कॉरा भाff को कि भड़ी जगहा है और उसमें भी मह तूह अपलोग समझ गे भारत मे कहा कहा का हगोता है की तो कीकि अएक एगए को चलाइमिट प्रम भारत में कहा कहा कैसे होता है कि आप लोग को इसका वेरी सौर्ट को यह जितने भी कोशन से सब कुछ मिल जाए ठीक है अब हम लोग नेचुरल वेजिटेशन के बात करते हैं नेचुरल वेजिटेशन मतलब के प्राकृतिक वनस्पति कहां किस तरह के जंगल पाए जाते हैं इसके उपर बात करेंगे बात करेंगे वेजिटेशन पाए जाते हैं प्राकृतिक वनस्पति पाए जाते हैं पांच तरह के जंगल पाए जाते हैं अगर इसको सिंपल भासा में कहाँ जाए इसको अब अटरलाइन करूं वीडियो में देखें घर पर पर पूसंद में आएगा कि वेजटेशन आप इंडिया दिवाइट इंटू फाइपज फॉटीर एवर्गृन फॉट्रेश्ट विश्वतियग विश्वतीय सदा बहार वन ग्रीग डेशस्ट अच्टेश्ट्यर वान मतलब उसन कटिबंदिये सदा बहार वन ट्रॉपिकल डेसिदियस फॉरेस्ट मतलब उसन कटिबंदिये पतजड़ वन थ्रॉनी बुसेज मतलब की कटिली जाडियां माउंटेन वेजिटेशन मतलब की परवतिय वनस्पति जो पहाड़ों पे उखती है और मैग्रो फोरेस्ट जोकी नदियों के डेल्टा के पास उखती जहां नदी समुद्र में मिलती है सागर में तो वहाँ दल्दल जैसा हिलाका बन जाता है तो वहाँ पर जो भी पेड़ पौधे पाए जाते हैं उसको मैग्रो मैंग्रो क्या कहते है मनस्पति या वेजिटेस सब्सक्राइब करनाटका में महारास्त के यह वाले वेस्टन घाट कर सकते हैं इसको वेस्टन घाट या पस्च्वी पस्च्वी प्सक्राइब जाता है यह रहा करनाटका यह महारास्त ठीक है उसके बाद आसाम कि अगले क्लास की वीडियो में है ना मैं इसका मैप बना की आपको अच्व टाइम कम मिलेगा अब देखें कि रुख्यों में दिखाई दो तुनों को मैप बना कि बस दो मिनिट लेगे मैं आपको सारे के सारे बारे में बता देखा हूं ध्यां पर जो यह राजस्थान का इलाका और गुज्राद भारत में चो राजस्थान और गुज्राद का मिलती हैं मतलब कि इसमें कांटे ज्यादा होते हैं क्योंकि यहां पर आपको मौंटनस फॉरेस्ट मिलेगा मतलब की परवती वनस्पती क्योंकि यहां पर बहुती अधिक मुझे मुझे पहाड़ होते हैं कि यह जमो कस्मीर यह लंदार यह आपका हो गया हिमाचल पर्देश यह हो गया आपका उतरक कि अधिके हुआ हुआ है हुआ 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 है यहां पर भी आंध्रा और तिलंगाना के लाखे पर भी आपको कटेली मनस्पत्या मिलती क्योंकि बारिस बहुत कम हो अब यहां पर जो आपको इस ऐड में इधर दिख रहा है यह वाला जो सरकल सरकल में बना रहा है यहां पे आपको मिलता है यहां से बिसकेन में यहां है यहां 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 एवर्ग्री मौरस्टा एवार्वन। और यहां पर हमेशा जो पेड़ पौद्य होते हैं ठीक है ना कि शालों भर होते हैं कि यह पड़ नाधी यह आपको गुजरात का थोड़ा महारास्ट्ट गुवा करनाथ का किर्ला तामिलनाडू इनसे विलाक्व में अंधरा में यह आपका हो गया और यह प्रस्यम बंगाल आसाम नागालेंड मीजोरव में गालें तरी पुरा इस वह दो हमेशा 24 गंटे जब तक बैठे हुए यह संद्व है आप लोगों यह जो मैंने तीन सरकल बनाये हैं यहाँ पर होता ह में आए बनाक बनाती है तो डेंटा बनाती है मतलब डलदल वाला इलाका जहांगी कि यह मैगरो फॉरेस्ट पाया जाता है और यह इतना मैंने यह सर्कल बनाया है कि इस वाले इलाखे में काउंसामों फाउंटें होगा टॉपिकल नैसे इस उसलिकटी बंदिया पते छड़वन याद रखिएगा तो भारत में सबसे अधिक उसलिकटी बंदिया पते छड़व बीना मैप के समझ में नहीं है समझ में वाạo है देखिए आखों को खोलके अ है मैं धोड़ा वोता आप लोगों को बता दो मैप पे आप लिए अगर मैं आपीडार एवर्ग्रीन फॉरेस्ट का यह मिल साया है। ट्रॉपिकल रेंफॉरेस्ट या उस निपके बंदिया वरसाब ठीक है वो पोस्टल इलाटे में यह वाले और इधर नौर्ट इस्टोड यह पाए जाए क्योंकि यहां बहुँ ज्यादा बारिस होती है उसके बाद यहां पे जो भी पेड़ पौधे पाए जाते हैं सालों भर हरे रहते हैं उनके पत्ते कभी भी गिरते हैं तो हमेस पहुँचते इसलिए वाराफ में सबसे घनेवन यहीं और सबसे अधिक जीव जनतु भी यहीं पाए जाते हैं यहीं वाला इसी के बार देखो आए लिए जमुकस पे अब दूसरा है ट्रॉकिल डेंस फौरेस्ट उसको मौंसून फ्रस्ट भी करते बारिस के मारेको जंगल हरे भरे रहते और नहीं तो और दूसरे मौसम में आटम के मारे सारे पज़ड के मारे पत्तेğa देटें यह यह जितना सरकल गोला बना हुआ है मैप पे आपको दिख रहा होगा वीडियो में बताया था उस सारे के सारे ट्रॉपिकल डेसिदियस पॉरेस्ट के ही एक समझ मारी बात पीपल बर्गद यह सब इसके जो हमारे आसपा जो पेड़ दिखते हैं हम लोग भी उसी में आते हैं दिल्ली में भी ट्रॉपिकल डेसिदियस पॉरेस्ट के पाए जाते हैं मद्द पर्देश उत्तर पर्देश बिहार जारखन चतिस गड़ उडीसा और इन बहुत सारे महरा अब अगर थोरनी बुसेश की बात करें तो भाईया यह हरियाना पंजाब राजस्थान और थोड़ा बहुत गुजरात में भी इस तरह के जंगल पाए जाते हैं जो कि मैंने उबर बना ही रखा है यहां पे कटिली जाड़ियां पाई जाती हैं कैक्टस खैर बबूल कीकड कैंटे क८ंद इस तरह के पेड़ एपाय जाते जिसमें कंटे किस 2020 का का ने बबूल है पत्ते होते हैं एक चektम चोटे-चोटे बहुत में और वहुत honih बड़े-बड़े कांटे होती इतने बड़े कांटे होते हैं ठीक आगे मांटेन वेजटेशन वह होता है जो कि पंद कम से कम 1500 मिटर की से ज्यादा हाइट कियो मैंने दिखाई दिया जमू कस्मीर लद दाग हरिया हिमाचल प्रदेश उत्राखंड सिक्किम और अरुनाचल प् यह 1500-2500 मिटर की हाइट पे होते हैं इसके जो भी पेड़ होंगे वो कॉनिकल होते हैं मतलब कोण धारी मतलब ऐसे क्रिस्मस ट्री के तरह होते हैं ताकि जब सर्दियों में बर्प गिरे तो बर्प नीचे फिसल जाए पेड़े नाट होते हैं इसका मेन पेड़ क्या होता ह ग Regina good the शीड़ चीङ रहाइद रिखेगा चीड और देवदार माूंटन फॉरेस्ट में पाए जाते हैं पेड का ना फिर्द देवदार और तरंड कोण इसमाध् limited पॉन है ऐसे मेग्रो फोरेस्ट महा नदि सुन्दर्वन का टेल्टा गंगा की डेलटा को सुन्दर्वन का टेल्टा तो किरिशना गोदावरी पर मेगरों फोरेस्ट पर पाए जाते हैं कि अंडमान निकोबार बंगाल इन सब पाए जाते हैं अब अगर आपसे कोई पूछे कि फोरेस्ट क्यों इंपोर्टेंट है तो मैं नहीं बताऊंगा कल बताऊंगा या किसी और दिन बताऊंगा आज इतना ही एक छोट